नवस्कार आप देख रहे हैं दर्स न्यूज, मैं हूँ आपके साथ रितेश सर्मा बिहार में पहली बार एक लाग से अधिक युवाओं को न्यूक्ति पत्र देने की तैयारी है आज पत्ना में सिक्षक न्यूक्तिक पत्र वितरन कारिकडम हो रहा है लेकिन उससे पहले ही आरजेडी और जेडियों में क्रेडिट लेने की होर मच गई है आलम ये है कि पोश्टर से तेजस्वी आदब को गायब कर दिया गया है जबकि आरजेडी का कहना है कि बिहार तेजस्वी बन रहा है साल 2020 के विधान सभा चुनाव में रुजगार चुनावी मुद्दा था रादनितिक दलो पर रुजगार देने के लिए दबाव भी था वही लोग सभा चुनाव से ठीक पहले महागडबंधन की ओर से युवाओं को लुभाने के लिए आज पटना के गांधी मैदान समेथ बिहार के अन्य जिलों में एक लाख बीस हजार से अधिक युवाओं को नियुक्ति पत्र बाटने की तैयारी की गई है गांधी मैदान में मुख्यमंत्री नितीश कुमार सफल सिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बाटेंगे सिक्षक बहाली को लेकर बिहार सरकार की तरफ से पूरे प्रदेश में परचार किया जा रहा है लेकिन नियुक्ति पत्र बाटे जाने वाले मेगा इवेंट को लेकर लगाए गए पोश्टर से गायव नजर आ रहे हैं तेजस्वी आदव क्या है पूरा मामला आईए समझते हैं बिहार सिक्षक नियुक्ति को लेकर मुख्य मंतरी नितीश कुमार ने क्रेडिट लेने की कोशिस की है CM नितीश ने एक दिन पहले अपने भासन के दोरान लंबे चोड़े दावे भी किये उन्होंने कहा कि बिहार में बड़ी तादाद में युवाओं को रोजगार दिया जा रहा है साथ ही मुख्य मंतरी ने RJD कोटे के मंतरियों को नसीहत भी दी कि कोई मंतरी स्रे लेने की कोशिस ना करें क्रेडिट सरकार को देना चाहिए इसले कर जदियू ने एक्स पर लिखा है बिहार में रोजगार की बहार नौकरी देने के मामले में आज इतिहास रचने जा रही है नितीश सरकार वहीं RJD प्रवक्ता एजाज एहमद ने कहा है कि तेजस्वी आदव ने युवाओं से रोजगार देने का वादा किया था और उनके सपने सच हो रहे है उन्होंने कहा कि जिन संकल्पों के साथ तेजस्वी आदव सरकार में आये थे उन वादों को पूरा किया जा रहा है RJD ने X हैंडल पर लिखा तेजस्वी बन रहा है बिहार राजद ने भी एक्सपर पोस्ट किया है जो वादा किया वो निभाया युवाओं की उमीदों पर खड़ा उतर कर दिखाया साथी साथ जापान दोड़े से लोटे तेजस्वी आदव ने सिक्षक नियूकती को लेकर भाजपा पर तंज कस्ते हुए कहा है कि यह अंक काटा बनकर भाजपाईयों की कप्टी आखों में गर रहे है सूल बनकर छाती में उतर रहे है बेचारे भाजपाई सक्पका गए है किम करतब में विमूड हो गए है उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि क्या बोले अब बोले भी या चुप ही रहे कुछ भी अंट सं ख़च्छली हुई है और जहां काम हो रहा है बीना धानली के बिवार में सिक्षकों की नियुकती को लेकर राधनीती भी जम कर हो रही है महागरबंदन सरकार में स्रे लेने की होर पर बीजेपी ने कहा है कि सरकार मातर 30,000 बिहारी युवाओं को नई नियुक्ति देने जा रही है पुर्व उपमक्यमंत्री एवं राज्य सभा सांसद सुसील कुमार मोदी ने कहा है कि सिक्षकों के 1,70,000 पद रहते हुए राज्य सरकार बेमुश्किल 30,000 बिहारी युवाओं को नई नियुक्ति देने जा रही है सुसील मोदी ने कहा है कि सिक्षक भरती परिक्षा के लिए 9-12 वी कक्षा के लिए आवेदन ही अप एक्षा से 40,000 कम आएं फिर मात्र 1,22,000 अभियर्थियों के पास होने से 48,000 पद खाली रह गए हैं 10,000 और 3,000 लोगों ने बिहार सरकार की नोकरी सुईकार नहीं कर खाली रह जाने वाले पदों की संख्या 60,000 के कड़ी पहुचा दी है उन्होंने कहाए कि जिन अभियर्थियोंने नोकरी सुईकार की उनमें मुस्किल से 30,000 ही बिहारी युवा है अन्य राज्यों के लगभग 40,000 युवा बिहार में सिक्षक बनेंगे उन्होंने कहा है कि 37,500 वे नियोजिस सिक्षक हैं जो पहले से सरकारी सेवा में उन्हें अब दुबारा नियुक्ती पत्र दिया जाएगा बीजेपी परवक्ता है योगेंद्र पासवान उन्होंने कहा दिया है कि महागडवंदन में आपसी खीशतान चल रही है राश्ट्रिय जनता दल और जनता दल युनाइटेड किसी को क्रेडिट देना नहीं चाहती है नियुक्ती मामले में भी दोनों दल क्रेडिट लेने में जुटे हैं लेकिन जनता सब कुछ समझ रही है नियुक्ती पत्र बाटे जाने से पहले बीजेपी के नेता है गृष्णा सिंग कलू उन्होंने भी एक पोस्टर जारी किया पोस्टर पर लिखा है कि ठगू के लड़ू इस पोस्टर में लड़ू की तस्वीर लगाई गई है तो वहीं तेजस्वी यादव और नितीश कुमार का कार्टून भी बनाया गया है सिक्षक भरती को लेकर लिखा गया है बिहारी करे सेवा बाहरी खाए मेवा साथी मुख्यमंत्री नितीश कुमार को लेकर लिखा गया है ऐसा कोई सगा नहीं जिसको हमने ठगा नहीं उधर गाधी मैदान में नियुक्ती पत्र बाटे जाने वाले कारेकरम के बैनर में तेजस्वी की तस्वीर नहीं दिखाई दी है इस पर जहां RJD में विरोधा भास सुरू हुआ तो अब BJP को बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया है BJP ने अपने इस पोश्टर में साइड में तेजस्वी का कार्टून मनाया है और उसके नीचे लिखा है चाचा हमरो ठगलेल पोश्टर से गाइव इस बीच जन सुराज अभियान चला रहे परसांद किसोर ने भी महागडबंधन सरकारा और खास कर तेजस्वी आदब पर तंज कसा है साफ है कि सिक्षक न्यूक्ती पत्र वितरन कारिकरम में आरजेडी और जेडियों के बीच दूरी असपष्ट रूप से दिखड़ ही है पटना में सरकार की ओर से कई पोश्टर लगाएंगे हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ मुख्यमंत्री नितीश कुमार की तस्वीर है जनता की मूल भूत जरूरतों को पूरा किया जा सके चुनाव नजदीक आते ही महागरवंधन सरकार में इस तरह की बात निकल कर आना जनता के बीच एक गलत संदेश दे रहा है चुनावी स्टन्ट को छोड निताओं को जनता के हितों में बात करनी चाहिए और पक्ष के साथ बिपक्ष को भी ऐसी बयानबाजियों से दूर रहकर राज्य के हित में काम और बात दोनों करनी चाहिए इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्षन में जाकर करके जरूर बताईएगा और हमारे चैनल दर्सनीज को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर ये वीडियो आप फेस्बूक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करना न भूले